हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय डायरी लेखन। तो आइए पढ़ते हैं कि डायरी लेखन क्या है और इसे कैसे लिखते हैं। तो बच्चों, डायरी अंग्रेजी का शब्द है, हिंदी में इसे दैनंदिनी कहते हैं। इसमें लेखक अपने साथ प्रतिदिन होने वाली मुख्य बातों को लिखता है। किसी विशेष दिन के अनुभवों, विचारों और भावनाओं को संक्षिप्त रूप में लिखते हैं। संक्षिप्त यानी छोटे रूप में, जो आने वाले समय में हमारे बीते हुए पलों की याद भी बन जाते हैं। डायरी लिखना भी एक कला है। डायरी लिखते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उसमें जो लिखा जाए वह सत्य हो, यानी कि सही हो। किसी आदमी के संबंध में बुरी बातें डायरी में कभी नहीं लिखनी चाहिए। आज डायरी लेखन साहित्य की विधा बन चुकी है। तो बच्चों, ये आदत तो आपको भी बनानी चाहिए कि रोज़ाना आपके पूरे दिन में क्या आपके साथ हुआ, आप रोज़ रात में बैठकर थोड़ा सा छोटी सी डायरी में ज़रूर लिखें। इससे आपके लिखने की आदत भी बनी रहेगी और आपको भी अच्छा लगेगा। तो आइए आगे पढ़ते हैं नमूनार्थ डायरी लेखन। सबसे पहला है भाखड़ा नांगल बांध की सैर। 20 मार्च, प्रिय डायरी, आज हम लोग भाखड़ा नांगल बांध देखने गए। यह बांध पंजाब, हरियाणा तथा राजस्थान राज्यों की संयुक्त परियोजना है। यह पंजाब में सतलुज नदी पर अनुकूल स्थान पर बनाया गया है, जहां नदी की धारा के दोनों ओर पहाड़ियां एक दूसरे के काफी निकट आ गई हैं। भाखड़ा बांध 518 मीटर लंबा और 226 मीटर ऊंचा है। यह टिहरी बांध के बाद भारत का सबसे ऊंचा बांध है। सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह के नाम पर बने जलाशय का नाम गोविंद सागर रखा गया है। यह 80 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, जिसमें 114 करोड़ घन मीटर जल संचित रहता है। भाखड़ा बांध से 13 किलोमीटर आगे नांगल नामक स्थान पर 312 मीटर लंबा, 121 मीटर चौड़ा और 9 मीटर ऊंचा बांध बनाया गया है। इस बांध से नहरें निकालकर सिंचाई की व्यवस्था की गई है। यहाँ पर गंगुआल तथा कोटला पर विद्युत गृह बनाए गए हैं। इसमें लगभग 1204 मेगावाट विद्युत का उत्पादन प्रतिवर्ष होता है। भाखड़ा नांगल बांध से हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली राज्य लाभान्वित होते हैं। तो बच्चों, इस तरह से हम लिखते हैं डायरी कि हमारे रोज़ाना पूरे दिन में हमारे साथ क्या हुआ या हम कौन सी सैर पे गए, उस सैर पे हमने क्या सीखा, ये हम एक डायरी में अपने अनुभव को व्यक्त करते हैं। आइए पढ़ते हैं अगला उदाहरण, रेल यात्रा के कटु अनुभव।
बारह अक्टूबर, प्रिय डायरी। मैं और जया जालंधर से शालीमार एक्सप्रेस में सवार हुए। हमें मेरठ जाना था। हमारे पास शयनयान के वेटिंग टिकट थे। गाड़ी चलने के कुछ मिनट बाद ही टिकट निरीक्षक आया और टिकट मांगे। हमने उसे टिकट दे दिए। टिकट देखकर वह बोला कि ये तो वेटिंग टिकट है, आप इस डिब्बे में यात्रा नहीं कर सकते। मैंने उससे कहा, हमने पूरा किराया दिया और डिब्बे में आधे से अधिक बर्थ खाली है, फिर आपको हमें बर्थ देने में क्या एतराज़ है? वह बोला, आपको स्टेशन पर ही बर्थ कंफर्म करनी चाहिए थी। मैंने कहा, जल्दी में नहीं करा पाए, जब कंफर्म करने में आपको क्या परेशानी है? वह बोला, अब नहीं हो सकता। मैंने पूछा, क्यों नहीं हो सकता? वह बोला, बस नहीं हो सकता। मैंने सोचा कि रात का सफ़र है, लड़की साथ में है और यह बददिमाग आदमी मान नहीं रहा है, अब तो जैसे भी हो इसे मनाना ही पड़ेगा। मैंने विनम्रता से पूछा, बात कैसे बनेगी? वह भी धीमी सी आवाज़ से बोला, सौ रुपये लगेंगे। मरता क्या ना करता। मैंने उसे सौ रुपये का नोट दे दिया। फिर तो वह तुरंत सीट कंफर्म करके चला गया। मेरे लिए रेल यात्रा का यह नया किंतु कटु अनुभव था। कटु यानी कि थोड़ा खराब अनुभव। तो आइए पढ़ते हैं बच्चों अगला उदाहरण, मैच में हारने पर। 20 अगस्त, प्रिय डायरी। आज का दिन मेरे जीवन के सबसे बुरे दिनों में गिना जाएगा। आज मुझे एक सबक यह भी मिला कि अगर कोई जहाज पानी में डूबता है तो उसके कप्तान को ही उसका जिम्मेदार माना जाएगा। जब मुझे अपनी कक्षा की क्रिकेट टीम का कप्तान चुना गया तो मैं सातवें आसमान पर था। ऐसा लगता था कि सारे छात्र मैच नहीं, मुझे ही देखने आए हैं। लेकिन हाय, आज जब हमारी टीम कक्षा आठ से हार गई तो मुझे ऐसा लगा कि सब मेरी हंसी उड़ा रहे हैं। हालांकि इस हार के लिए पूरी टीम ही जिम्मेदार थी। भावेश ने तो एक ओवर में ही तीस रन देकर मैच पूरी तरह से दूसरी मैच यानी दूसरी टीम की झोली में डाल दिया। लेकिन अगर कप्तान मैं हूं तो हार की जिम्मेदारी तो मुझे ही लेनी पड़ेगी। खैर, मैं देखूंगा कि कभी कमी कहाँ हुई जो हम हार गए, और मैं कप्तान के रूप में अगला मैच ज़रूर जीतूंगा। तो बच्चों आइए पढ़ते हैं अगला उदाहरण जो है मित्र के घायल होने पर। इकतीस जनवरी, प्रिय डायरी। आज मैं बहुत दुखी हूँ। मेरा प्रिय सुमित अस्पताल में है। मैं उसे देखने अस्पताल भी गया था। उसे अभी तक होश नहीं आया है। प्रातः हमारी स्कूल बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। सामने से आ रहे ट्रक ने बस को टक्कर मार दी थी। सात विद्यार्थियों को चोट आई थी।
सुमित खिड़की के पास बैठा था, ट्रक वहीं आकर टकराया था, इसलिए उसे सबसे अधिक चोट आई थी। वह मेरा सबसे प्रिय मित्र है। मैं सारा दिन वहीं था। मैं अब भी घर ना आता, लेकिन पिताजी अपने साथ ले आए हैं। डॉक्टर बता रहे थे कि चिंता की कोई बात नहीं है, उसके सिर का एक्सरे ठीक आया है। मेरा मन घर पर बिल्कुल नहीं लग रहा। रात का खाना खाकर उसका हाल चाल पता करके जाऊंगा। प्रधानाचार्य, कई अध्यापिकाएं और हमारी कक्षा के विद्यार्थी उसका हाल जानने आए थे। मेरी भगवान से यही प्रार्थना है कि सुमित जल्दी ठीक हो जाए। तो बच्चों, ये थे कुछ उदाहरण जिसमें हमें बताया गया कि किस प्रकार हम डायरी लेखन करते हैं। बच्चों, रोज़ाना हमें डायरी ज़रूर लिखनी चाहिए और अपने अनुभवों को उस डायरी में व्यक्त करना चाहिए। ये एक बहुत अच्छी आदत है। और डायरी लिखते समय उसमें दिनांक यानी कि डेट अवश्य लिखिए कि किस दिन आप कौन सी बात लिख रहे हैं। जब आप लिखते रहेंगे तो एक दिन ऐसा भी आएगा कि आपको लगेगा कि कौन से दिन आपका क्या था, तो आप उसे दोबारा जान सकते हैं। तो ये एक आदत बहुत अच्छी है, इसे आप अपने अंदर भी लाएं। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।